एलो दोस्तों, बॉली उट्र वरुन धोण और कृती सिनिया और फिल्म भेडिया आग सिनेमा घरों में रिलीज होच किया है बीते कई दिनों से फिल्म की स्टार कास्ट इसका जबर्दस्त प्रमोसन कर रही है फिल्म के प्रमोशन के लिए वरुन और कृती ने स्टेज से लेकर सिनेमा हौल के छट तक पर डांस किया है तो दोस्तों मैं लेकर आया हूँ भेडिया मूवी से जुड़े कुछ ऐचे इंटरेस्टिंग फैक्ट जो आप लोगों को नहीं पता होगा तो चलिए सुरू करते हैं आलिया भट को सबसे पहले कृती सेनन वाला कैरेक्टर का ओफर दिया गया था लेकिन आलिया भट के पास टाइम ना होने के वज़ा से उन्होंने इस रोल को मना कर दिया दिलवाले मुवी के बाद क्रिसी सेनन और वरुन धवन दूसरी बार एक साथ स्क्रीन सेयर करते नजर आने वाले है वेडिया फिल्म का 70% सुटिंग अरुनार्चल प्रदेश की कुछ हिस्सों में हुआ है इसलिए वरुन धवन एक नौर्थ इस्टर्ण कारेक्टर प्ले करेंगे जिसे कथित तोर पर जोमिन कहा जाता है फैक्ट नमर फोर भेडिया मुवी के नाम से ही पता चलता है कि फिल्म एक वेर वुल्फ के बारे में है जो पूरी निमा की रात में अपने रूप में बदल जाता है निर्माताओ दोरा जारी इस फिल्म के ट्रेलर के अनुचार वरुन धवन वेर वुल्फ के भूमिका नुभाएंगे फैक्ट नमर फाइफ ये मुवी होरर कॉमेडी युनिवर्स का एक पार्ट है इस युनिवर्स की पहले मुवी थी इस्त्री, दूसरी थी रूही और ये भेडिया तीसरी मुवी होने वाली है फैक्ट नमर 6 भेडिया मुवी के बाद ये लोग फ्यूचर में इस्त्री 2, मुझा, वैंपायर, सुनहरा सुनहरी, रूही रिटन और मुझा 2 मुवी लाने वाले है जिसमें मुझा 2 में वही कैरेक्टर होगी जो इस्त्री में चुड़ैल बनी थी यानि कि मुझा इस्त्री का प्रिकवल होगा फैक्ट नमर 7 इस होरर कॉमेडी यूनिवर्स को काफी बारिकी से जोड़ा जा रहा है जिसका एक परफेक्ट एक्जामपल है भेडिया मुवी में इस्त्री यानि कि सरद्ध कपूर का कैमियो फैक्ट नमर 8 ये मुवी इंस्पायर है हॉलिवड की फिल्म बैड मून से जिसका एक छोटा सा पार्ट जहां पर हीरो को एक भीडिया काट लिता है उसके बाद वो खुद भी एक वेर वुल्फ बन जाता है तो इस फिल्म में भी कुछ ऐसे ही दिखाया जाएगा फैक्ट नमर 9 मूवी का बजट बताया जा रहा है कि 50-60 करोड का है लेकिन इस फिल्म का VFX उस कमपनी से किया गया है जिन्होंने The Jungle Book, The Lion King, Godzilla vs. Kong इन जैसे मूवीज के लिए VFX और CGI के लिए काम किया है MPC यानि कि Moving Picture Company फैक्ट नमर 10 फिल्म में लीड एक्टर को छोड़ कर 70% स्टार कास्ट अरूनाचल प्रदेश से है और फिल्म भी अरूनाचल प्रदेश में ही सूट किया गया है और इस फिल्म के टाइटर ट्रॉंग भी अरूनाचल प्रदेश के फेमा सिंगर रैपर K4 खेकों ने गाया ह और ऐसे ही आमेजिंग वीडियोज के लिए हमारे चैनल को लाइक शेर और सब्सक्राइब करें मिलते हैं नेस्ट वीडियो में बाई